हेलो फ्रेंड्स, मैं sk saini maic group में ज्योग्राफी क्लास में एक बार और आपका स्वागत है। और आज हम लोग पढ़ेंगे मानव की विचारधाराएं। तो इसमें हमने देखा कि मानव की विचारधाराओं को तीन भागों में बांट दिया गया है, नियतवाद या निश्चयवाद, संभववाद, नव निश्चयवाद। तो हम लोग निश्चयवाद या नियतिवाद या वातावरणवाद की संकल्पना का अध्ययन हम लोग कर चुके हैं। अब आज हमें संभववाद का अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि संभववाद के जनक कौन हैं। देखिए, छोटी-छोटी बातों का अध्ययन हम करते चलेंगे जिससे हमें एक-एक नंबर के क्वेश्चन भी तैयार हो जाएंगे और हम दो नंबर के भी क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। तो देखते हैं कि पाल विडाल डी ला ब्लास ये संभववाद के जनक हैं। संभववाद के क्या हैं? जनक हम कह सकते हैं। ये संभववाद के जनक हैं पाल विडाल डी ला ब्लास। ये रहने वाले कहाँ के हैं, ये कहाँ के भूगोल वेत्ता हैं, इसकी भी हम बात कर लेते हैं। तो ये फ्रांस के भूगोल वेत्ता हैं, इन्हें हम फ्रांसीसी भूगोल वेत्ताओं की श्रेणी में रखते हैं। फ्रांसीसी भूगोल वेत्ताओं के बारे में हम इनको जानते हैं। एक चीज़ और बता दें कि ये जो पाल विडाल डी ला ब्लास हैं, यह पेरिस में, पेरिस विश्वविद्यालय यानी पेरिस यूनिवर्सिटी में भूगोल के प्रोफेसर के रूप में काम कर रहे थे। यानी हम कह सकते हैं भूगोल प्रोफेसर के रूप में काम कर रहे थे। कहाँ पे? पेरिस विश्वविद्यालय में यह भूगोल प्रोफेसर के रूप में बच्चों को शिक्षा दे रहे थे। ये पाल विडाल डी ला ब्लास जो ये फ्रांस के रहने वाले हैं। और इसमें देखते हैं कि इसमें किन चीज़ों का यानी किन बिंदुओं का हम अध्ययन करते हैं, संभववाद में किसका हम अध्ययन करते हैं, कौन सा ऐसा शब्द है जो उसके चारों तरफ चक्कर काटता है। तो संभववाद में हम मानव का अध्ययन करते हैं। यानी संभववाद का तात्पर्य है कि जो मनुष्य है प्रकृति का दास नहीं स्वामी है। यानी मनुष्य हमने नियतिवाद या निश्चयवाद में हमने nature का अध्ययन किया। Nature यानी प्रकृति ईश्वर है और प्रकृति के दास मनुष्य है। हम कह सकते हैं प्रकृति सर्वशक्तिमान है। निश्चयवाद में हमने अध्ययन किया प्रकृति सर्वशक्तिमान है और मानव उसका दास है। लेकिन हम इसमें क्या कहेंगे, इस सम्भववाद में मनुष्य सर्वशक्तिमान है। मनुष्य क्या है? सर्वशक्तिमान है, यानी प्रकृति मनुष्य का दास है। इसके अंतर्गत हम कह सकते हैं प्रकृति मनुष्य का दास है और मनुष्य प्रकृति का स्वामी। यानी आप कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। हम नियतिवाद या निश्चयवाद में हम प्रकृति को महत्वपूर्ण स्थान देते थे, यानी प्रकृति का दास मनुष्य था, लेकिन यहाँ पे मनुष्य का दास कौन है? प्रकृति है। इसीलिए मैंने लिखा प्रकृति मनुष्य का दास है, मनुष्य प्रकृति का स्वामी, यानी प्रकृति का स्वामी कौन है? मनुष्य है। इसलिए सम्भववाद में मनुष्य की संभावनाओं पे जोर दिया गया है। तो हमने इतना जाना कि ये पाल विडाल डिला ब्लास इसके जनक हैं। लेकिन एक चीज और मैं बता दूं जो एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से यह पूछता है कि सम्भववाद शब्द, देखिएगा सम्भववाद के जनक तो यह फ्रांस के पाल विडाल डिला ब्लास हैं, लेकिन सम्भववाद शब्द के जनक कौन है? शब्द के जनक, ये ध्यान दीजिएगा, सम्भववाद शब्द के जनक कौन है? तो ये भी फेवरे हैं, फेवरे फैब्रे हैं, ये भी फ्रांस के ही भूगोलवेत्ता हैं, ये भी फ्रांस के भूगोलवेत्ता है। एक नंबर क्वेश्चन में पूछता है कि सम्भववाद शब्द के जनक कौन है, तो क्या बताएंगे हम? फेब्रे बताएंगे। अगर कहीं से ये भी पूछ दिया कि फेब्रे कहाँ के भूगोलवेत्ता थे, तो साफ साफ बताएंगे आप फ्रांस। देखिए नियतिवाद और नव नियतिवाद या, या निश्चयवाद में जो आपने देखा होगा जर्मनी के भूगोलवेत्ताओं का अध्ययन था उसमें, जैसे मानव भूगोल के जो जनक हैं फ्रेडरिक रेटजल हैं, तो जर्मनी के हैं। तो नियतिवाद या निश्चयवाद के भी जनक के रूप में फ्रेडरिक रेटजल को ही जानते हैं, लेकिन संभववाद में हम संभववाद के जनक पाल विडाल डी ला ब्लास को जानते हैं, लेकिन संभववाद शब्द के जनक फेवरे हैं, फ्रांस के हैं ये भी, और फ्रांस के भी ये भी हैं। जैसे जियोग्राफी शब्द के जनक इरेटोस्थेनिज हैं और भूगोल के जनक हिकेटियस हैं, उसी तरह से संभववाद शब्द के जनक फेवरे फ्रांस के हैं और संभववाद के जनक पाल विडाल डी ला ब्लास हैं। ये इन्होंने कहा कि प्रकृति का स्थान सलाहकार जैसा है। मैं बता दूं, यह पाल विडाल डी ला ब्लास ने कहा। इसे मिटाते हैं थोड़ा सा तो और अच्छा से समझ में आएगा, इसे मिटा देते हैं। पाल विडाल डी ला ब्लास ने कहा प्रकृति का स्थान सलाहकार जैसा है, यानी हम कह सकते हैं प्रकृति का स्थान सलाहकार के रूप में है। प्रकृति का स्थान क्या है? सलाहकार जैसा है या सलाहकार के रूप में है। ये जो संभववाद शब्द के जनक फेब्रे और संभववाद के जनक की जो बात की जाती है, तो पाल विडाल डी ला ब्लास ने पाल ब्लास ने एक पुस्तक लिखा था विश्व भूगोल, बहुत विख्यात इनका ग्रंथ था विश्व भूगोल। मैं आपको बता दूं ताकि जे आपको मतलब समझ में आ जाए। ये जब पेरिस में थे, प्रोफेसर थे, तो उन्होंने एक विश्व भूगोल ग्रंथ की एक रचना किया था जिसे हम बोलते हैं जियोग्राफी यूनिवर्सल।
जियोग्राफी यूनिवर्सल के भी नाम से हम जानते हैं। इसके बाद फ्रांस में इन्होंने फ्रांस में प्रादेशिक भूगोल की रचना की, प्रादेशिक भूगोल की रचना की और प्रादेशिक भूगोल के अनुसंधानों द्वारा, यानी प्रादेशिक भूगोल की रचना की थी फ्रांस में, प्रादेशिक भूगोल के अनुसंधानों द्वारा अनुसंधानों द्वारा सम्भववाद सम्भववाद का प्रयोग किया, सम्भववाद सिद्धांत को जन्म दिया। ऐसे भी लिख सकते हैं, सम्भववाद सिद्धांत को जन्म दिया। तो अभी तो हम लोगों ने इनके सम्भववाद की परिस्थितियां क्या थी, कहाँ से आई, इसका हम मतलब समझे, लेकिन अब सम्भववाद का मतलब क्या होता है हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। आपने देखा प्रकृति एक सलाहकार के रूप में है। निश्चयवाद नियतिवाद में हमने बताया कि प्रकृति जिस तरह से हमें चाहती है हम उसी तरह से रहते हैं, क्योंकि वो मेरा स्वामी है, मैं उसका दास हूं, तो प्रकृति के विरुद्ध हम नहीं जा सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा मानव ने बहुत सारे ऐसे वस्तुओं का निर्माण किया भौतिक संसाधनों का प्रयोग करके, यानी प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करके मनुष्य ने बहुत सारी वस्तुओं का निर्माण किया। यही है सम्भववाद, यानी प्रकृति व्यक्ति की संभावनाएं पर्याप्त मात्रा में दे रखी है और मनुष्य अपने मनुष्य एक बुद्धिशील या विवेकशील प्राणी है, अपने बुद्धि और विवेक का प्रयोग करके प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन करके वो भौतिक वस्तुओं का वो निर्माण करता है। इसी को हम बोलते हैं संभावनाएं। यानी आप देख सकते हैं जैसे कि प्रकृति ने पहाड़ बना रखा है, प्रकृति ने बहुत बड़ा सागर बना रखा है, प्रकृति ने बहुत बड़ा रेगिस्तान बना रखा है। ध्यान दीजिएगा हमारा, ये सब नियतिवाद है। और प्रकृति ने बहुत जगह बढ़िया मैदानी भाग बना रखा है। ये हम पहाड़ की बात करते हैं, ये हम सागर की बात करते हैं, ये हम रेगिस्तान की बात करते हैं।
तो यह क्या है? यह सब प्रकृति nature है, प्रकृति के द्वारा हमें यह मिला हुआ है। अब हमारी संभावनाएं क्या हो सकती है, हम इसमें संभावनाएं क्या कर सकते हैं, संभववादी ही समझना है। यानी हमने कहा ना कि प्रकृति नियतिवाद में मनुष्य का स्वामी है, लेकिन नहीं, प्रकृति का स्वामी मनुष्य है और मनुष्य का दास प्रकृति है। ऐसा संभववाद में पाल विडाल डिला ब्लास ने कहा है। ब्लास ने कहा है मनुष्य स्वयं समस्या और हल दोनों है तथा प्रकृति केवल उसकी उपदेशिका है। जैसे आप देख सकते हैं ये पहाड़ है, पहाड़ में कोई व्यक्ति मान लीजिए रहना शुरू कर दिया, तो पहाड़ में रह रहा तो उसके लिए समस्या भी है। भाई पहाड़ में रहना एक समस्या है, सभी वस्तुओं का उपलब्धता नहीं हो पाएगा, लेकिन इसमें संभावनाएं क्या है। आप भी हिल एरिया में जाते होंगे टूरिस्ट के रूप में, पर्यटक के रूप में, तो आप देखेंगे इसी पहाड़ी पे बहुत अच्छे अच्छे मंदिर बनाए गए हैं, बहुत घूमने वाले जगह बनाए गए हैं। यहाँ पे बहुत पहाड़ों पे एयरपोर्ट की भी सुविधाएं की गई है, बहुत पहाड़ों पे स्वास्थ्य और शिविर की भी व्यवस्थाएं की गई हैं, और भी बहुत सारे ऐसे यहाँ पे पहाड़ों पे, जैसे दो पहाड़ हैं आपने देखा होगा, बहुत सारे जगह गए होंगे। तो अभी एक बहुत बड़ा यहाँ पे खाई है, बहुत, जिससे हम यहाँ से यहाँ रास्ता बनाना हमारे लिए कठिन है, लेकिन क्या है, हम बीज बना करके, तारों का पुल बना करके या केबल कार का हम प्रयोग करके इस पहाड़ से उस पहाड़ पे चले जाते हैं। यह है क्या, इसी को हम बोलते हैं संभावना। यानी हम प्रकृति पे विजय प्राप्त करके हमने यह सिद्ध कर दिया कि हम अपने हिसाब से भी यहाँ पे जा सकते हैं। जिस तरह से हमने प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करते हुए, प्रकृति में संभावनाओं को ढूंढते हुए हम अपने को अपने हिसाब से प्रकृति में विजय प्राप्त कर लेते हैं। हिमालय पे चढ़ना बहुत कठिन काम है, लेकिन मानव ने एक संभव बनाकर रख दिया कि नहीं, हिमालय पे भी हम चढ़ सकते हैं। आपने देखा होगा जब मनुष्य इस धरा पे आया और कुछ पॉपुलेशन बढ़ने लगा, लोग बताते हैं हम लोग के पूर्वज कि हम लोग एक मीटिंग भोजन करते थे, अनाज का उत्पादन नहीं होता था। इसी मैदानी भागों में वैज्ञानिकों ने क्या किया, वैज्ञानिकों ने क्या किया, सिंचाई के संसाधन उपलब्ध करा करके, आपने देखा होगा पानी वाला मशीन, पंपिंग सेट जिसको बोलते हैं, ट्यूबवेल की उपलब्धता करके, खाद की व्यवस्था करके, सिंचाई यंत्र की व्यवस्था करके, और भी अनेक प्रकार के उर्वरा शक्ति की व्यवस्था करके और भी जो फसलों, जो, जो बीज हैं उसमें उन्नत बीज का प्रोडक्ट बना करके एक संभावनाएं पैदा की और इसी मैदानी भागों में अनेक प्रकार के फसलों का उत्पादन किया जा रहा है। ये क्या है? संभववाद है। ये सम्भववाद है। जो पहाड़ों पे हम मकान बना करके, हम आ, क्या एयरपोर्ट बना करके हम अपनी समस्या का समाधान कर लेते हैं। समुद्र की भी बात करते हैं, चाइना इतना विकसित हो गया कि समुद्र में वो टापू भी बना लेता है, समुद्र में वो टापू बना लेता है और अपना काम शुरू कर देता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे हमारे पास यंत्र हैं कि समुद्र में हम जो एयरपोर्ट की भी स्थापना कर सकते हैं, समुद्र से ही अपने हम प्लेन को उड़ा सकते हैं और समुद्र में ही हम प्लेन को उतार सकते हैं। बड़े बड़े पनडुब्बी का भी आपने देखा होगा समुद्र में चलकर एक दूसरे से हम युद्ध लड़ने के सक्षम हैं। हम समुद्र में कुआं खोद करके तेल निकालने का भी काम करते हैं। ये सब संभावनाएं हैं। हम कभी कल्पना नहीं किए थे कि हम प्रकृति के समुद्र के अंदर से भी हम अपनी आवश्यक सामग्रियों को निकाल लेंगे। इसी को हम बोलते हैं सम्भववाद। यहाँ तक कि हम ऐसे भी छोटे-छोटे जो समुद्र हैं उसमें ब्रिज बना करके एक दूसरे से क्रॉस कर गए। ऐसे भी है कि नाव का प्रयोग करके हम समुद्र को क्रॉस कर गए, हम प्लेन से उड़ करके समुद्र को क्रॉस कर गए, हम एक दूसरे देश से बहुत सारी आवश्यक सामग्री अपने देश में ला करके उसका प्रोडक्शन करके अपनी आवश्यकता की पूर्ति करने लगे। ये सम्भववाद है। रेगिस्तान की बात करते हैं, बोलते हैं रेगिस्तान में क्या होता है। रेगिस्तान में भी हमने अपनी संभावनाओं को ढूंढा है। इसमें से खनिज पेट्रोलियम का उत्पादन करने लगे। खनिज पेट्रोलियम आज देख सकते हैं कि समस्त संसाधन ऊर्जा के रूप में हम खनिज पेट्रोलियम का प्रयोग करते हैं, जो हम खाड़ी देशों से उसका आयात करते हैं और पर्याप्त मात्रा में हमारे देश में नहीं मिलता है। तो इस संभावनाएं हैं, प्रकृति पे विजय प्राप्त करना ही संभावनाएं हैं। तो बाल बिड़ा लीला ब्लास ने कहा कि हम प्रकृति के दास नहीं हैं, हम प्रकृति के स्वामी हैं और प्रकृति हमारा दास है, इसलिए हम प्रकृति की संभावनाओं का भरपूर हमें फायदा उठाना चाहिए। इसी को हम बोलते हैं सम्भववाद। अभी मैंने एक चीज बताना आपको भूल गया, जो आपने देखा होगा कि अंतरिक्ष में, भाई हम मैदानी भाग में रहते हैं और अंतरिक्ष में, यहाँ पे अंतरिक्ष में भी कोई कल्पना नहीं किया होगा कि हम अंतरिक्ष में स्वयं चले जाएंगे।
उन्नीस सौ उनहत्तर में हम अंतरिक्ष में भी जाने का, चंद्रमा पे भी हम जाने का काम किया। नील आर्मस्ट्रांग उन्नीस सौ उनहत्तर में पृथ्वी से चंद्रमा पे जाने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। अब सोचिए, हम बहुत सारे ऐसे सैटेलाइट अंतरिक्ष में लगा रखे हैं। ये क्या है? संभावनाएं हैं। हम अमेरिका में रहते हैं, हमारा भाई भारत में रहता है, दो मिनट लगता है हम उससे बात कर लेते हैं, और नहीं लगा तो हम वीडियो कॉल बात कर लेते हैं। ये क्या है भाई? ये सब संभावनाएं हैं। जो मैंने वही ब्लाडिला ब्लास ने कहा कि मनुष्य स्वयं समस्या और हल दोनों है। मनुष्य स्वयं समस्या भी है और उसका हल भी है, तथा प्रकृति तो उसकी उपदेशिका मात्र है। यानी मनुष्य चाहे तो प्रकृति को उपदेश देगा और उस प्रकृति को उसे स्वीकारना होगा। चलेंगे, इसकी भी समस्या का निदान इसमें करेंगे। तो आपने देखा, एक और दो चार लाइनें मैं आपको सम्भववाद पे बताना चाहता हूं, जिसे आप सुनिए। और मैं चाहूँगा कि भाई चैनल को थोड़ा सा लाइक्स और सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर्स जरूर करें, जिससे अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा आपका आप लाइक मिलता है तो उत्साह वर्धन होता है कि हाँ आप थोड़ा सा मतलब इंटरेस्ट रख रहे हैं। तो देखिए, ब्लास ने मनुष्य स्वयं समस्या और हल दोनों है। ब्लास ने कहा मनुष्य स्वयं समस्या एवं हल दोनों है। क्या है भैया? स्वयं समस्या भी है और स्वयं हल भी है, तथा प्रकृति उसकी उपदेशिका मात्र है, तथा प्रकृति उसकी उपदेशिका मात्र है। प्रकृति उसकी उपदेश है, प्रकृति जो उपदेश देगा ऐसा करेगा। प्रकृति ने कोई ऐसा निश्चित मार्ग नहीं बना रखा है। किसके लिए? मनुष्य के लिए। हम कह सकते हैं प्रकृति ने कोई ऐसा निश्चित मार्ग नहीं बना, नहीं बना रखा है जिस पर चलने के लिए मनुष्य को बाध्य होना पड़े। जिस पर, जिस पर चलने के लिए, चलने के लिए मनुष्य को बाध्य होना पड़े। ऐसा नहीं है कि प्रकृति ने बनाया कि नहीं तुमको ऐसे ही चलना है, नहीं चलोगे तो तुम डूब जाओगे, मर जाओगे, बल्कि प्रकृति ने मनुष्य के सामने, बल्कि हम कह सकते हैं, बल्कि प्रकृति ने, प्रकृति ने मनुष्य के सम्मुख क्या संभावनाएं प्रस्तुत करती है। साधन तथा संभावनाएं मनुष्य के सम्मुख साधन तथा संभावनाएं प्रस्तुत करती है। क्या करने के लिए? जिसका प्रयोग करने के लिए मनुष्य स्वतंत्र है, जिसका, जिसका प्रयोग करने के लिए मनुष्य स्वतंत्र है। देखिए, आपने डिस्कवरी चैनल देखा होगा, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो समुद्र के किनारे जाते हैं और उसी समस्या में वो फंस जाते हैं और उस समस्या का हल कहीं दाएं बाएं जब ढूंढते हैं ना तो मिल ही जाता है। और समुद्र में चले जाते हैं, कहीं प्यास लगा है तो पानी की भी तलाश कर लेते हैं, खाने का भी तलाश कर लेते हैं, आग का भी तलाश कर लेते हैं। तो वही कहा गया है, मनुष्य स्वयं समस्या और हल दोनों है तथा प्रकृति उसकी उपदेशिका मात्र है। ब्लास ने कहा है, प्रकृति ने कोई ऐसा निश्चित मार्ग नहीं बना रखा है जिस पर चलने के लिए मनुष्य को बाध्य होना पड़े। ऐसा नहीं है, हे मनुष्य तुम इस रास्ते जाओगे तो सोने की सुराही मिल जाएगी, रास्ते जाओगे तो जहर की सुराही मिल जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, नहीं बना रखा है जिस पर चलने के लिए तुम बाध्य होना पड़े, बल्कि प्रकृति ने मनुष्य के सामने सम्मुख साधन, साधन और संभावनाएं प्रस्तुत करती है जिसका प्रयोग करने के लिए मनुष्य स्वतंत्र है। क्या कोई सोना लेके पैदा हुआ था? हम इतने भौतिक संसाधन का टीवी, फ्रिज, एसी, कूलर, ये जितनी भी वस्तुओं का हम प्रयोग करते हैं, ये क्या है? सब संभववाद है। अब हम प्रकृतिवाद पे रहते, बारिश होगा तो हम गर्मी का समाधान कर लेंगे, तो मर जाते। आज हम इतना बड़ा संसाधन का उपभोग नहीं कर पाते। तो हमने संभावनाएं व्यक्त की, भैया कि रास्ते में चल रहे हैं, बड़ा धूप लग रहा है, हमने एक छाते का इस्तेमाल किया, डेढ़ सौ रुपये में छाता मिल जाएगा भैया, आपके पास अगर फोर व्हीलर नहीं है तो डेढ़ सौ रुपया खर्च करिए, छाता लेके चले जाइए। बहुत पैसा लग रहा है, गर्मी लग रहा है तो गाड़ी ले लीजिए, बाइक ले लीजिए, और थोड़ा सा एसी का मज़ा ले लें तो फोर व्हीलर ले लीजिए, कार वाला। ये सब संभावनाएं हैं। जैसे जैसे पैसा खर्च करेंगे आपकी संभावनाओं का आनंद भी वैसे वैसे बढ़ता जाएगा। क्या मक, ये जो पहले के लोग इस तरह से मकान में रहते थे? नहीं रहते थे, ऐसे ही गुफाओं में, कंदराओं में, पर्वतों के पेड़ पक्षी के नीचे रखते थे। लेकिन जैसे जैसे व्यक्ति के पास विवेक बढ़ता गया, संभावनाओं को ढूंढता गया, प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करता गया, और आज मनुष्य चांद और अंतरिक्ष पे जाने आने का काम कर रहा है, दूसरे देश से बहुत फेस टू फेस बात कर रहा है, बहुत सारे अपने मैसेज तुरंत ट्रांसफर कर दे रहा है। ये क्या आपको प्रकृति पे विजय प्राप्त करने जैसा नहीं है? तो बाल डी ला ब्लास ने सम्भववाद का जन्म दिया। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट हम मिलेंगे नव निश्चयवाद क्या होता है, मजा आ जाएगा इसमें नव निश्चयवाद का जब हम अध्ययन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।